तो हेलो लवलीज, वेलकम और वेलकम बैक टुमाय चैनल, आगे हुमें आप लोगो के लिए डॉक्टर स्लम का एपिसोड 3 लेकर तो बिना देरी करें एक्स्प्लानेशन शुरू करते हैं एपिसोड 3 के शुरूआत में चियांग अपना इंट्रटक्शन देते हुए कहने लगता है कि मेरे इतने अच्छे ब्रेंड की वज़े से मैंने ना ही सिर्फ स्कूल में ना ही रीजिन में बलकि पूरे कंट्री में टॉप मारा और इतना ही नहीं मैं गेम में भी काफी ज़दा अच्छा हूँ और इसके साथ साथ मेरी परसनलिटिक को ज़दे ही अच्छी है जिसके चलते मैं अपनी क्लासमेट्स की हेल्प तक करता हूँ और इसी रीजन की वज़े से मेरे को सबी लोग बहुत ज़ादा प्यार करते हैं और उपर से मैं इतना ज़ादा स्मार्ट दिखता हूं जिसके चलते लड़कियां तो एवन मेरी एजीली हल्प करने के लिए त्यार रह जाती है मेरे किसमत तो बहुत ही ज़ाद अच्छी चल रही थी और इवन मुझे लग रहा था कि फ्यूचर तक मेरी लाइफ ऐसी ही रहने वाली है मेरी किसमत बहुत अच्छी है बट मुझे क्या पता था कि एक दिन हमारी क्लास में हान आएगी जो कि अपना एक एक्स्टा कोशन सॉल्फ करने के लिए भाग कर घर जाती थी इतना है ने बलकि हान को भीट करने के लिए मैंने खुद की नींद को भी सेक्रिफाइस कर दिया यानि कि रात रात भर मैं पढ़ने लगा और बात तो यहीं भी खतम नहीं होती जियांग ने एक दिन देखा कि हान तो खाना तक स्किप कर दिया अपने एक फ्रूट लेकर वहां से चली गई जिसके चलते उस दिन तो उल्टा जियांग ने अपने खाने को ही स्किप कर दिया यानि कि वह स्टाफ करने लगा मतलब एक तरह से जियोंग कोई भी कसर नहीं छोड़ रहा था हान को बीट करने जियोंग को किसी भी कीमत पर अपनी फर्स्ट पोजिशन को वापस से हासल करना था और हान को दिखा देना था कि वो उससे जादा अच्छा है बट ऐसी लाइफ को जादी हेक्टिक होती है जिसमें तुम्हें रेस्ट करने तक का टाइम नहीं मिल रहा है और इस चीज के चलते तुम ये चीज जो है सिर्फ और सिर्फ कुस दिन फॉलो कर सकते हो बाद में तो तुम्हारा पूरा सिस्टम ही डाउन हो जाएगा जिसके चलते एक गिन क्लास खतम होती अचानक से हान और जियोंग दोनों के दोनों क्लास में बियोश होके गिर जाते हैं और यहाँ पर हमें एक और चीज मालूम पढ़ती है कि हान अपनी पढ़ाई को लेके कितनी जादा सीरिस है वेल दोनों के दोनों को तो हॉस्पिटल में बैठा दिया जाता है जहाँ पर जैसी जियंग की आँख खुलती है तो थोड़ी देर में हान भी उठ जाती है और वेल यहाँ पर हान थोड़ा सा भी रेस्ट करने के जगा तुरंती अपने जेब में सी डायरी निकालती है और नोट्स पढ़ने लग जाती है अब यहाँ पर भी हान ने अपनी पढ़ाई छोड़ी नहीं और इसके साथ सा जियंग थोड़ा सा रेस्ट लेकर जैसे उठता है तो वो देख पाता है कि हान तो अपने बेट में है ही नहीं जहाँ पर कुछी देर में जियंग के फादर मदर जियंग की कंडिशन को देखने के ले आते हैं और इसके बाद जियंग को मालूम पढ़ता है कि हान तो अल्डिटी हां से जा चुकी है उसकी एक important class थी जिसे वो किसी भी कीमत पर मिस नहीं करना चाती थी और इसी reason की वज़े से वो फटा-फट से यहां से चली गई यह सब देखकर जियंग का पुरा दिमाग हिल जाता है और वो समझ नहीं पाता कि हान किस टाइब की लड़की है वो कितना भी कोशश क्यों न कर ले वो हान को बीट नहीं कर पाएगा उसको बीट करने के लिए जियंग को एक्स्ट्रा मैनत करनी पड़ेगी जिसके चलते जियंग डिसाइड करता है कि आज के बाद वो कभी भी और किसी भी कीमत पर हान से वापस नहीं मिलेगा बट किसे पता था कि जब ये दोनों एक दूसरे से वापस मिलेंगे तो इतनी गंदी सिच्वेशन में मिलेंगे जिसके चलते एवन ये रोतर होते एक दूसरे को गले तक लगा दिये थे वेल अपनेक्स सुभा जब सुबह सुबह जियांग और हान की एक दूसरे से मुलाकात होती है तो दोनों के दोनों एक दूसरे को देखकर काफी ज़दा अजीव फील कर रहे थे और वेल इस उकवर्टनेस को खतम करने के लिए दोनों के दोनों एक साथ एक दूसरे से बात करना चाते थे जिस पर हान पहले कहने लग जाती है कि कल हमने कुछ जादे अल्कौहौल पी लिया था जिसके चलते हुँ अल्कौहौल मेरे फ्रेंटल लोब पक लग गया और इस रीजन की वज़े से कल मैं रोई अदरवाइस मैं रोती वोती नहीं हूं जिसे सुनकर जियोंग भी कहने लगते हैं कि हाँ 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 इसी रीजन की वज़े से मैं भी रोया यान कि कल जो कुछ भी हुआ उसमें हमारी गलती नहीं थी बलकि हमारे फ्रेंटल लोब की गलती थी और हमें इसको ठीक करवाना पड़ेगा इसके बाद दोनों के दोनों एक दूसरे से प्रामिस करते हैं कि पिशली राज जो कुछ भी हुआ इस बात को वो वापस से एक दूसरे के सामने नहीं लाएंगे और इसके साथ साथ जो है एक दूसरे से दूर रहने की पूरी कोशिश करेंगे मिलब इसके बाद हान अपने कमरे में चली जाती है और वहीं पी जियों किसी काम से भार यहाँ पर जब हान अपने कमरे में जाती है तो तुरंत हान के पास उसका भाई नाम आते है नाम हान से कहने लगता है कि तुम्हें जादा स्ट्रेस लेने की जुरत नहीं है मतलब वो जान बुच के हमें पोक करने की कोशिश करते हैं और ठीक इसी तरह से नाम भी अभी हान को पोक करने की कोशिश कर रहा था और इनकी सारी बाते हान की मौम भी सुने में लगी हुई थी जिसके चलते हुने नाम पे तो बहुत जादा गुसा आ रहा था और इस चीज की वज़े से वो तुरंती नाम के पीछे पढ़ जाती है उसे मारने के लिए जिसे देख हान तुरंती अपने कमरे के लिए चली जाती है जहां पर जाने के बाद हान खुद से कहने लगती है कि अगर मैं इस सिचुएशन में इस घर में रही तो मेरी कंडिशन और ज़्यादा बिगर जाएगी बट ली होंग तो कुछ ज़्यादा ही बिजी थी इवन ही आपर हान ली होंग से कहने लगती है कि कोई बात नी कल घूमने चल लेंगे बट कल के लिए भी ली होंग बिल्कुल फरी नहीं थी ली होंग हान से कहना लगती है कि अगर तुम्हें इतनी बॉरित फील हो रही थी तो तुमने जॉब छोड़ी क्यों वापस से चले जॉब लेने के लिए अपना बिसके बाद थान अपनी दोसका कॉल कट करकर रूम में बैठी थी कि तब बेचाराख से हान की मम हान के पास आती है पाणी और दवाई लेकर हान की मम हान से कहना लगती है कि अब तुम्हें कुछ भी छुपाने की जुरत नहीं है कल तुम्हारे भाई को तुम्हारे ड्रॉर में से सारी दवाईयां मिल गई थी और अब मैं नहीं चाहती हूँ कि तुम इस तरह से छुप छुप कर दवाईयां खाओ मैं चाहती हूँ कि जल से जल तुम्हारे डिप्रेशन खतम हो जाए और बात ही पी खतम नहीं होती जब हान अपनी दवाईये कंप्लीट करने के बाद जैसी रूम से भार जाती है तो हान को अलगी भार सप्राइज मिलता है यहाँ पर हान के इस्ट्रेस को खतम करने के लिए हान की मौम अंकल और हान के बाई ने हान के लिए टेबल सजा रखा था जिस पर नाम कहने लगता है कि दीदी मेरा आइडिया है मैंने इन लोगों को यह आइडिया दिया था जिस तरह से लोग हर ओकेशन में पार्टी करते हैं भले ही वो अच्छी ओकेशन हो या फिर बुरी जैसे की गुडबाई पार्टी डिवास पार्टी ठीक उसी तरह से आज हम आपकी डिप्रेशन पार्टी मना रहे हैं भी पी दूसरी तरफ जियोंग गया हुआ था अपने लॉयर से बात करने के लिए जहांपर लॉयर्स को भी समझ नहीं आ रहा था कि जियोंग के फिंगर प्रिंट्स उस दवाई की डिबी में से कैसे मिल गए पर खेर उन्हें जादा चिंता करने के जूरत नहीं है क्योंकि इतना सबूत ये प्रूफ नहीं कर सकता कि जियोंग ने जान बूच कर उस लेडी का खून करा इसके साथ साथ डॉक्टर लोग कहने लगते हैं कि जो अगले हफ़ती हीरिंग होने वाली है उस हीरिंग में डॉक्टर कांग जिन भी विटनेस बनना पसंद करेगा बिलब भार निकलने के बाद जियोंग जंक सुन से कहने लगता है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये सब कुछ क्या चल रहा है मतलब पिछले हफ़ते तक तो डॉक्टर कांग जिन अपनी तरफ से कुछ नहीं कहना चाहता था इतना फोर्स करने के बाउजूद भी वो कुछ नहीं कर रहा था बट आज अचानक से उसने खुदी आगे से कह दिया कि वो अगले हफ़ते विटनेस बनना चाहता है ये बहुत जादा स्ट्रेंज बात है पर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जियांग के रूम की तरफ कोई काले कपड़े पहना हुआ आदमी जा रहा था पर इस बार वो कमरी की तरफ तक नहीं जाता बलकि वो तुरंती जो है कांच की खिड़कियों को एक हतोड़े की हल्प से तोड़ दीता है कांच तूटने की ओवास थो हान की मॉम और नाम भी सुनता है लकिन उनको लगने लगता है कि में भी उनके ही कान बज़रे हैं पर साथ हान की मॉम नाम से कहने लगती है कि ये सारी की सारी बलैंकिट तो मुँपड देके आ जाओ जियोंग के पास बहुत पतला सा कंबल है उसको तो बहुत जादर रात को ठंड लगती होगी जिस पर नाम कहने लग जाता है कि आप उसकी कियर क्यों कर रही हो और आप नहीं तो कहा था कि वो डॉक्टर है तो उसके पास इतना पतला कंबल क्या कर रहा है उसे तो रिच होना चाहिए जिस पर हान की माम नाम से कहने लगती है कि तुम इतना फाल तो बोलने की जूरत नहीं है तुम खुदी सोचो कि अगर वो इतना ही अमीर होता उसकी कंडिशन अच्छी चल रही होती तो वो हमारे इस टाइप के घर में रहता जिसकी बात नाम अपनी माम की बात मानते हुए तुरंती उपर पहुंच जाता है और इवन इसके साथ साथ नाम देख पाता है कि कमरे का गेट खुला हुआ है और इतना है नई बलकि अच्छानक से नाम ये भी नोटस कर लेता है कि जियोंग के कमरे की खिड़की तक तूट चुकी है यहाँ पर कुछी दिर में जियोंग भी कमरे में पहुंच चुका था जिसके बात नाम जियोंग को भी सारे की सारे सिच्वेशन बता देता है कि उसके कमरे का गेट अल्रेडी खुला हुआ था और इवन काच के खिड़की भी तूटी हुई है ये सब चीज़ें जियांग को काफ़ी ज़दा जीब लगती है क्योंकि उसने तो खिड़की तोड़ी ही नहीं जिसके चलते ये तुरंती पुलिस कंप्लेन कर देते हैं पर हान का मानना था कि जो कोई भी उसके कमरे में घुसा होगा उसने कोई भी समान उसके कमरे से नहीं चुराया जिस पर पुलिस का मानना था कि उसे हान के कमरे में या तो वो चीज़ नहीं मिली होगी जो वो लेना चाहता था या फिर ऐसा हो सकता है कि नाम उपर आ रहा था और ये चीज़ की आवाज वो सुन चुका होगा जिसके चलते वो टाइम रहते भग गया वेल अब इसके बाद पुलिस फुलिस तो वाँ से चले जाते हैं लेकिन हान की माम को जाधे ही काइंड होती है हान की माम जियांग से कहने लगती है कि क्यों ना तुम आज रात हमारे ही घर में सो जाओ क्योंकि तुम्हारी कमरे की खिड़की तूट चुकी है जिसके थूँ तुम्हारी कमरे में काफी ठंडी हवा आएगी और इस रीजन की वज़े से तुम सो भी नहीं पाओगे पर जियांग जादा बाड़न है बढ़ाना चाहता सा जिसके चलते जियांग हान की माम से कहने लगता है कि आपको जाधा चिंता करने की जुरत नहीं है मैं खुद से मैनेज कर लूँगा, मेरे पास बहुत सारे नियूस पेपर पड़े हुए है, मैं उन नियूस पेपर को अपने कमरे की खिड़की में लगा दूँगा वेलब जियोंग अपने कमरे में जाकर सारे काँच के तुकड़ों को उठाने लगता है, पर शिरुवात में नियूग काफी सारे बहाने बनाने लगता है जैसे कि मैं क्यों में के घर में चले जाओंगा या अपने दोस्तों के घर में चले जाओंगा या फिर अपने रिलेटिफ के घर में चले जाओंगा पर हान को भी इन सब चीज के जवाब अच्छे से मालूम थे क्यों में अभी सर्जरी में विजी होगा जियोंग के दोस उसे भाव नहीं देते यानि कि उसे बात नहीं करते और रही बात जियोंग के रिलेटिफ्स की वो तो जियोंग का कॉल तक नहीं उठाते तो जियोंग रहेगा किसके घर पर इतना सब कुछ जियोंग को बताने के बावजूद भी हान समझ चुकी थी कि जियोंग किसी भी केमत पर उनके साथ सोने वाला नहीं है जिस पर पहले तो हान जियोंग की हेल्प करने लगती है उनकाच के तुकड़ो को उठाने में और फिर उसके बाद कहने लग जाती है कि कोई बात नहीं ठीक है तुम अपने कमरे में सोजो वैसी भी छोटा साई तो मैटर है किसी ने तुमारी खिड़की ही तो तोड़ी है बस अदर वाइस जो बड़ा सीन होता है उसमें तो कोई भी परसन भार से आता है और अंदर सोरे परसन को मार देता है या फिर उसको उल्टा लटका देता है और वैसे भी रीसेंट वे हमारे बगल वाली बिल्टिंग में चोरी हुई थी तो ये सारी तो नॉर्मल सी बात है जहाँ पर शिर्वात में जैसी हान की मॉम को मालूम पढ़ता है कि जियोंग हान का ही क्लास में था जिसके चलते हान की मॉम एक एक करके सारी अच्छे अच्छे डिशिस जो है जियोंग की तरफ रखने लग जाती है जिसके बाद नाम ज्योंग से पूछे लगता है कि मेरी ब्हेंग वैसे क्लास में कैसी थी मतलब वो एक तरह से पूछ रहा था कि उसकी भेहन भी शराद करती थी कि नहीं करती थी जहांपर जैसी ज्योंग हान की बुराइग करना श्यूरू करता है तो हान की मॉम भी धीरे धीरे करके सारी अच्छे अच्छे डिशिस एक बार फिर से जियोंग से दूल लेके जाने लगती है क्योंकि उनके अकॉर्डिंग हान और जियोंग नॉर्मल क्लासमेट थे कोई भी बेस्फरेंड बेस्फरेंड नहीं थे जिसके चलते वो जियोंग को अच्छा खाना क्यों दे लेकिन यहाँ पर हान और जियोंग की बाते खतम नहीं हुई थी यहाँ पर जियोंग कहने लग जाता है कि हान पूरे टाइम पढ़ा करती थी हर चीज में आगे रहती थी एवन हम लोग इंजॉय करने के लिए भी जाते थे तो हान वहाँ पर हमारे साथ नहीं जाती वैल यह बात सुनकर हान की मॉम थोड़ा रोने लग जाती है क्योंकि उनकी बेटी बच्पेर में कित्ता जादा हार्ड वरक करती थी अपनी सारी खुशियों को पीछे चोड़ कर सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान देती थी जिस पर जियांग हान की मॉम से माफ़ी मांगता और कहने लगता है कि मुझे ये बात आप लोगों के सामने नहीं कहने चाहिए थे और फिर थोड़ी तिर बात हान की मॉम भी रोना बंद कर देती है और इसके साथ अब हान की मॉम को मालूम पढ़ गया था कि जियांग इतना भी बुरा नहीं है जिसके चलते वो एक बार फिर से जियांग की तरफ अच्छे चे डिशिस बढ़ाने लग जाती है खाना खाने के बाद हान जियांग को एक दरी, कंबल और तक्या दे देती है और कहने लगती है कि अराम से सो जाना और मुझे डिस्टरब मत करना जिस पर जियांग हान को रोकते हुए कहने लगता है कि क्यो नहीं हम लोग आईस्क्रीम खाने जाए क्योंकि तुमने मेरी इतनी बड़ी हेल्प करी तुमने अपने घर में मुझे सुलाया जिसके चलते मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें ट्रेट दूँ और एवन हम दोनों को ये अच्छे से मालूम है कि अभी हम कितने ज़्यादा स्ट्रेस में हैं हाँ पर शिरवात में तो हान जियांग से कह देती है साफसाफ की काफी रात हो चुकी है और मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाने वाली इसके बाद हान तुरंती जियांग के रूम से भार निकल कर अपने रूम की तरफ बढ़ी रही थी कि तिबे अचानक से हान देखती है कि उसकी माम उसके रूम में जा रही है दवाईया लेकर और उपर से हान के माम चिला चिला कर बोलने में भी लगी हुई थी कि हान बेटा तुम कहा हो मैं तुमा ले टी लेके आई हूँ इससे डिप्रेशन तुमारा थोड़ा कम होगा और हान ये सारी बात एक बाद फिर से नहीं सुना चाते थे जिसके चलते हान तुरंत ही जियांग के रूम में भाग के जाती है और कहने लगती है कि चलो फटाफट आइसक्रीम खाने चलते हैं वहीं पर दूसरी तरफ हम ली हॉंग को देख पाते हैं जो कि पूरी रात काम करने में लगी हुई थी और यहाँ पर ली हॉंग अपना काम खतम करकर थोड़ा ब्रेक लेती है और हान के बारे में सोचने लग जाती है ली होंग सोचने लगती है कि हान ने आज से कभी भी ब्रेक नहीं लिया जिसके चलते उसे मालूम नहीं होगा कि किस तरह से उसे अपनी लाइफ को इंजॉय करना चाहिए जिस पर ली होंग को एक आइडिया आता है कि क्यों न वो हान को समझाए कि किस तरह से फ्री टाइम में इंजॉय किया जाता है जिसके लिए ली होंग तुरनती यूट्व में वीडियो सर्च मانने लग जाती है जहांपर वीडियो स्क्रॉल करते करते अच्चानक से لी होंग को एक वीडियो दिखाई देती है और वो और किसी की नी बलकी दाय यॉंग की ही थी बिल दाय यॉंग ने तो वीडियो टाइटल बहुत अजीब सा डाला हुा था जिसके चलते ली होंग तुरंती दायोंग की वीडियो पर क्लिक करती है ये देखने के लिए कि अंदर क्या समझा रहा है ये पर दायोंग की वीडियो देखने के बाद ली होंग को दायोंग की वीडियो बिल्कुल भी पसंद नहीं आती ली होंग कहने लग जाती है कि पता नहीं क्या वीडियो डालने में लगा हुआ है ऐसे चैनल को कौन सब्सक्राइब करेगा बट यहां पर हो जाती है ली होंग से गरबर ली होंग अचानक से स्क्रॉल करते टाइम गलती से दायोंग के चैनल को सब्सक्राइब कर देती है और ये चीज नोटस भी नहीं कर पाती। जिसके चलते दा यॉंग जो कि अपने कलीक्स के साथ अपने घर की तरफ जा ही रहा था कि तब इतने में दा यॉंग को एक मैसेज का नोटिफिकेशन आता है। जहाँ पर मैसेज देखने के बाद दायॉंग का फिजदा सप्राइस था। उसके ममी डैडी और सारे कलीक्स को मिलाने के बाद उसके टोटल पांच सब्सक्राइबर थे। लेकिन अचानक से किसी ने दायॉंग के चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है। और वेल इस चीज़ को देखकर दायॉंग काफी जादा खुश होता है। और वैसे भी होगा क्यों नहीं खुश क्योंकि हम यूट्यूबर्स के लिए एक एक सब्सक्राइबर बढ़ने की बहुत जादा खुशी होती है। कि यहान के लागता है कि इन दोनें में अंतर क्या हुआ जिस पर हान बिलकुल या शोरा को समझाने लग जाती है हान कहरा कि फ्रेंड्ड वो होता है जिन से हम बात करना चाहते हैं जो घंट आपकर होता है। तोось हमारी चीज़े हम करेंगे जिस पर हान कहने लग जाती है कि मुझे तो किताबे पढ़ना पसंद है और अफकॉर्स ये बात सुनकर ज्यांग का दिमाग चक्रा जाता है क्योंकि जियांग चाता था कि हान अपनी सारी की सारी काम वाम की चीज़ों को भूल कर इंजॉयमेंट में ध्यान दे वहीं पर हान स्टिल अभी भी अपनी पढ़ाईयों पर अटकी हुई थी जिस पर जियांग कहने लगता है कि तुम तो रहने दो एक काम करते हैं जो कुछ भी तुमने बच्पन में नहीं खाया यानि की पढ़ाई के चकर में जो कुछ भी तुमने स्किप करा वो सारी की सारी चीज़ों हम खाएंगे और सांसा तुम गेम खेलने के लिए भी नहीं गई थी ना वहाँ पर भी हम लोग खेलने के ले जाएंगे जहाँ पर शुरुवात में तो हान जियांग से कहने लगती है कि मेरा पेट अलरेडी भड़ चुका है और मैं अभी कुछ भी नहीं खाने वाली हूँ लेकिन जब जियांग हान को लोकेशन में लेके जाता है और स्ट्रीट फूट खिलाता है तो हान तो रुकती ही नहीं खाना खाने से मतलब जो लड़किया भी बोल रही थी कि मेरा पेट भरा हुआ है वो दबा दबा के खारी है खाना अब खाना खाने के बाद जियंग हान को खेलने के लिए लेके जाता है जहाँ पर शुरुवात में हान वहाँ पर भी नहीं जाना चाहती थी लेकिन उस लोकेशन को देखने के बाद अब हान के मन में भी था कि मुझे फटा फट से ये गेम खेलने हैं जहां पर सबसे पहले ये लोग गेम खेलते हैं बॉक्सस को सी जगा पर लगाने वाला मतलब जो होते हैं अजीब-जीब से टेड़े मेरे बॉक्स आगे और तुम्हे जो है सी जगापर उन बॉक्सस को लगाना है और विल जियांग को तो शुरुआत में लग रहा होता है कि हान तो बुद्दू है जिसके चलते मेरा फर्स बनता है हान को समझाना लेकिन जब जियांग हान की स्क्रीन को देखता है तो उल्टा हान यहाँ पर जियांग से जादा अच्छा खेल पा रही थी मतलब ऐसा हान को देखकर बिल्कुल नहीं लग रहा था कि हान ये चीज़ पहली बार खेल रही है विल अब इस गेम से बोर होने के बाद ये दोनों चले जाते है गाना गाने के लिए जहांपर जियांग गाना नहीं गाती उल्टा पोएम गाने लग जाती है और अफ्कॉर्स पोएम सुनना हर किसी को बोरिंग लगता है जिसके चलते एक टाइम बाद जियांग तुरंती जो है स्क्रीन को बंद कर देता है ताकि हान गाना गाना बंद करे या फिर पोएम सुनाना बंद करे यहाँ पर जियांग हान से कहने लगता है कि तुमने गाना क्यों नहीं गाया तुम पोयम क्यों गा रही थी जिस पर हान का मानना था कि उसने बच्पन में सिर्फ और सिर्फ एक ही पोयम याद करी बाकि उसने कभी भी गाने नहीं सुने आज के टाइम पर जहां सभी लोगों को के-पॉप गाने अच्छे से मालूम है वहीं पर मैंने एक भी गाना नहीं सुना है क्योंकि मुझे अपने पढ़ाई पर ध्यान देना पड़ता था और इवन हान और जियांग दोनों को ये एक साथ इंजॉय करने में काफी जादा मज़ा आता है वेलब ये लोग पूरे टाइम इंजॉय करते हैं और फाइनली बारी आ जाती है इनकी वापस घर जाने की जहाँ पर हान को आज काफी जादा मज़ा आया था जिसके बाद जियांग हान से कहने लगता है कि ठीक है हम लोग एक बार फिट से वहाँ पर जाएंगे खेलने के लिए लेकिन तुम्हें मैं एक तास देना चाहता हूँ जब कभी भी हम नेक्स टाइम वहाँ पर जाए उस टाइम तक तुम्हें एक के-पॉप गाना तो याद हो जाना चाहिए जिससे सुनकर हान अचानक से गहरी सास लेकर छोड़ती है यहाँ पर जियांग को लगता है कि हान ने ऐसा इसले करा क्योंकि एक बार फिट से हान को याद करना पड़ेगा जिस पर हान कहने लग जाती है कि ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने क्यूं इतनी पागल पंती करी अपने पास्ट में मेरे पास करने के लिए तो बहुत सारी चीज़े थी जिसके थुरू मैं काफ़े ज़दा हैप्पी लाइफ जी सकती थी लेकिन मेरे अपना टाइम किसमें इंवेस्ट करा उस चीज में जिस पर तो अब मेरा करेरी खतम हो चुका है जिस पर जियांग हां से कहने लगता है कि हम दोनों का यह भी टाइम खराब चल रहा है लेकिन इस शीज की वज़े से हम अपनी लाइफ को खराब नहीं कर सकते हम एक बार फिर से अपनी मूराल को उपर करने की कुशिश करेंगे वेल गाईज अगर आपको अभी तक मेरे एक्स्प्लेनेशन पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सुस्क्राइब करना मत भूलना और इसके साथ साथ बेल आइकन भी दबा देना ताकि जैसी में नेक्स्ट एपिसोड इस ड्रामे का अपलोड करूँ तो आप लेगो को तुरंते नोटिफिकेशन पहुंच जाए और गाईज एक और बात में इस ड्रामे के साथ साथ एक और ड्रामा की एक्स्प्लेनेशन करने में लगी हुई हूई हूँ जाने के बात कहने लग जाता है कि हान वैसे इतनी भी बुरी नहीं है वो मुझे समझती है उसे अच्छे से मालूम है कि मेरी परसनालिटी कैसी है यानि कि मैंने गलत काम नहीं करा होगा इवन आज उसने मेरी हेल्प भी करी काच उठाने में यानि कि वो केरिंग और हेल्पफुल भी है और इसके साथ साथ जब वो मेरे साथ डांस कर रही थी तो काफी क्यूट भी लग रही थी यहाँ पर जियांग यह सब को सोची रहाता है कि तब चनल से जियांग को याद आता है कि वो हान की तरिफ क्यों करने में लगा हुआ है उसका ब्रेंड डैमेज हो गया है क्या वो जिस लड़की से नफरत करता है उसी की तरिफ करने में लगा हुआ है जिसके चलते जियंग तुरंत ये अपने बेड में चले जाता है सोने के लिए वहीं पर ये दूसरी तरफ हान भी जियंग के बारे में सोच रही थी हान कहा रही थी कि मेरे इस हार्ट टाइम में मुझे लगता था कि कोई मेरे पास आएगा मुझे मोटिवेट करने के लिए लेकिन आया भी तो कौन जियोंग उसने मुझे टेस्टी टेस्टी खाना किलाया मेरे साथ डांस करा और इवन जब मैं लोग फील कर रहे थे तो मुझे मोटिवेट भी करा और ये तीन चीज़ मेरे को आज बहुत ही जादा अच्छा फील कर वाइब जिसके बाद हान बेड में चली जाती है हसते हुए और ये भी विश्ट करती है कि ऐसा ही दिन उसकी लाइफ में रोज आता रहे बट ऐसा कुछ नहीं होता उल्टा नेक्स डेई हान चिलाने लग जाती और तुरंती पहुंच जाती है जियोंग के पास उसको अपनी प्रॉब्लम बताने के लिए आपर हान जियोंग को दिखाने लगती है कि उसकी जो सैलरी आई है वो बहुत जाद ही कम है और अभी हान को मालूम पड़ा है कि वो लो पोस्ट में काम करा करती थी जिसके चलते जियोंग समझ जाता है कि हान का प्रोफेसर हान को कोई भी प्रॉजिशन नहीं बढ़ाता था बल्कि हर बार जो हान को एक काट्रेक्ट वर्कर के तौर पर रख देता था जिसके चलते हान को एतनी कम सैलरी मिली वेले बात सुनकर हान को काफी गुसा हो रहा था और इस चीज़ की वज़े से हान अभी के अभी अपने प्रोफेसर को ढंक से सबक सिखाना चाहती थी लेकिन तुरती जियांग हान को रोख देता और कहने लगता है कि तुम्हें ये काम नहीं करना चाहिए क्योंकि अभी अभी तुमने अपने प्रोफेसर के साथ सीन क्रेट कर रहा है और अगर तुम एक बार फिर से सीन क्रेट कर दोगी तो तुम्हारी जॉब कहीं पर भी नहीं लगने वाली है और वैसे भी लोगों को असलियत कम पता होती है और वो बोलते जादा है और ये चीज जियांग से बढ़कर कौन समझ सकता है जिसके बाद जियांग चले जाता है अपने रूम की तरफ और साथ सा जाता जाता है ये भी देख पाता है कि हान एक बार फिर से टेंशन लेने लग गई है अब इसके बाद हान पहुंच जाती है हास्पिटल के बार अपने कलीक से मिलने के लिए और यहाँ पर हान को मालूम पढ़ता है कि सिर्फर सिफ हान की पोजिशन ने इबलकि प्रोफेसर ने तो इन लोगों की पोजिशन को भी लोग करा हुआ है हान चाहती थी कि ये तीनों की तीनों मिलकर प्रोफेसर से लड़के आए बट वो साफ-साफ इस काम कले हान से मना कर देते हैं क्योंकि हान ने तो अपनी जड़ छोड़ दी है लेकिन अभी तो वो जाब कर रहे है और उनके लिए अपनी जाब प्यारी है जिसके चलते वो किसी भी कीमत पर ऐसे उल्टे सीरी स्टेप्स नहीं उठा सकते इवन यहाँ पर वो लोग ये तक हान से कह देते हैं कि वो आप अगली बार से उससे मिलने ना आए क्योंकि अगर बायजंस प्रोफेसर को मालूम पड़ा कि ये दोनों के दोनों कलीक्स हान से मिल रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि इन कलीक्स की भी जॉब उनके हाथों से चली जाए वहीं पी दोसी तरफ जियांग अपने रूम में बैटकर हान की बारे में सोचने में लगा हुआ था अब जहांपर जियांग का एंजल साइट कहने में लगा हुआ था कि मुझे हान से उसका नमब लेलना चाहिए ताकि मैं उसका हाल चाल उससे पूछ सको वहीं पी जियांग का इवल साइट कहने लगता है कि मैं क्यो हान का नमब लूँ जियांग का एंजल साइट कहने लगता है कि कही हान मुसीबत में तो नहीं वहीं पी इवल साइट कहने लगता है कि मुझे क्या फरक पढ़ता है वो मुसीबत में भी होगी तो कि तब इतने में जियोंग की नजर पढ़ती है अपने कमरे की खिड़की पर जियोंग कहने लगता है कि इन्होंने इतनी मेरी मदद करी कल मुझे खाना खिला है और इवर मेरी खिड़की तक ठीक कर दी जिसके चलते मेरा भी इनको थैंक्यू बोलना तो बनता ही बनता है मुझे इन लोगों के लिए कुछ ना कुछ तो लेके जाना चाहिए और फिर रास्ते में मुझे हान मिल भी जाएगी तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता मैं हान से उसका हाल चाल पूछ लूँगा सिंपल जिसके बाद जियंग बहुत बड़ा फ्रूट का डबा खरीद कर हान के घर में जाने ही वाला था कि तबी गेट से ही जियंग को अंदर चल रही बातों की आवास सुनाई देने लग जाती है जहां पर नाम अपनी मॉम को कहने में लगा हुआ था कि ममी मुझे याद आ गया कि मैंने जियंग को कहा देखा था वो एक्चले मैं प्लास्टिक सरजुरी का काम करता और इस रीजन के वज़सी रीसेंट में उसके ओपर केस चल रहा है लोगों का मानना ये है कि उसने उस पेशिंट का खून करा है जान बूच कर वो भी कि एक क्रिमिनल ही अपनी आइडिटेटी को छुपा के रखता है और इवन अब तो मुझे अपनी भेन को भी उससे दूर करना पड़ेगा क्योंकि मेरी बेन अल्डेडी डिप्रेशन में है और अगर वो जियोंग के सांथ जाज़ दिन तक रही तो उसकी लाइफ और भी जादा खराब हो जाएगी उसकी लाइफ में भी टेंशन बढ़ने लगेंगे और मेरी मानन तो जियोंग को हमें घर से निकाल देना चाहिए क्योंकि अगर कोई भी बात फैली या फिर उपर नीचे हुई तो हम लोगों को भी जेल जाना पड़ सकता है क्योंकि हमने जियोंग का अपनी घर में रखा के लिए बात सुनकर जियोंग का मन थोड़ा सा उदास हो जाता है और इस रीजन की वज़े से जियोंग वापस अपने रूम की तरफ चले जाता है इसके सांसा ठीक उसी टाइम पर हान भी घर की तरफ आ ही रही थी और जियोंग को उपर जाता हुआ देख तुरंती जियोंग के पीछे पीछे चली गई थी हान जियोंग को देखकर कहने लगती है कि तुमने इतने सारे फ्रूट्स क्यों खरी दे मुझे लगता है कि तुम अपनी बॉड़ी की विटाइमिन्स की कमी पूरी करने में लगी हुए हूँ इसके साथ हान नोटिस कर पाती है कि जियोंग का मूट थोड़ा सा खराब है जिस पर इवन हान जियोंग को रोकते हैं उसे पूछती भी है कि उसे क्या हुआ पट इसके बावजोद भी जियोंग हान से जादा कुछ नहीं बोलता और अपने रूम की तरफ चले जाता है जिसके बाद जब हान भी अपने घर जाती है तो तुरंती हान की इमाम हान को बता देती है कि तुम्हारे दोस्त ने कुछ कांड वांड कर रहा है तो तुम्हें भी उससे दूरी बना के रखनी चाहिए बेल ये बात सुनकर हान को अब समझ आ चुका था कि जियोंग का मूट क्यों खराब है क्योंकि हान ने देखा था कि उपर जाने से पहले जियोंग दो मिनट के लिए शायद से उसके घर की तरफ रुका हुआ था तो हो सकता है कि उसने सारी के सारी अंदर चल रही बातों को सुन लिया हो जिस चीज के बारे में पता चलने के बाद हान तुरंती डिसाइड करती है कि वो अभी कि अभी जियोंग को मैसेश करेगी जहाँ पर शुरुआत में हान जियोंग को लिखने लगती है कि जो कुछ भी तुमने सुना वो सिर्फ और सिवे एक misunderstanding थी उन्हें कुछ भी असलियत नहीं मालूम है तुमारे बारे में क्योंकि कि तभी टाइब करते करते हान को याद आता है कि उसके पास तो जियोंग का नंबर ही नहीं है तो वो मैसेज किस पर करेगी विलब जियोंग अपने रूम में बैट कर ये सारी बाते सोची रहाता कि तभी इतने में जियोंग को उसकी लॉयर का कॉल आता है जहाँ पर लॉयर जियोंग को बताने लगता है कि डॉक्टर कांग जिन ने विटनेस देने के लिए मना कर दिया है विल ये बात सभी को कफी ज़दा अजीब लगती है क्योंकि जो डॉक्टर कांग जिन पहरे तो कुछ कहना नहीं चाहता था लेकिन फिर अचानक से वो खुद आगे से कहने लगा कि मैं विटनेस देना चाहता हूं यानि कि विटनेस बनना चाहता हूं बट अब एक बर फिर से जब जियोंग को कांग जिन की जादा जरुरत थी उसी टाइम पर कांग जिन ने साफ साफ जो है मना कर दिया जिसके चलते जियोंग तुरंती डॉक्टर कांग जिन को कॉल मिलाता है जहाँ पर इवन कांग जिन भी जियोंग के आते हुए कॉल को देख चुका था लेकिन इसके बावजोद भी कांग जिन जियोंग के कॉल को इग्नोर मारता है जिसके चलते जियोंग तुरंती अपने क्लिनिक जाकर रिसेप्शनिस से पूछने लगता है कि कांग जिन कहां पर है लेकिन वहाँ पर जाने के बाद तो जियोंग को एक और बहुत बड़ा जटका लगता है यहाँ पर receptionist जियोंग से कहने लगती है कि आज ही डॉक्टर कांग जिन ने जॉब से resign कर दिया वेल ये news थोड़ी तेर में मीडिया रिपोर्टर्स तक भी पहुंच चुकी थी जिसके चलते मीडिया रिपोर्टर्स कहने में लगे हुए थे कि डॉक्टर कांग जिन को भी शायद से जियोंग के असलियत के बारे में मालुम पढ़ गया और इसी रीजन की वज़े से उन्होंने जियोंग का साइड नहीं दिया और तुरंत यहाँ से चले गए पेलिस न्यूस को हान भी देख रही थी जहाँ पर हान को जियोंग के ले काफी ज़दा बुरा लग रहा था और वहीं पर जियोंग भी काफी ज़दा दुखी था और इस दुख को कम करने के लिए डिंक करने में लगा था आप आगे हम देखपाते है कि हान रात को बैट कर जी ओंकी केस के बारे में पढ़ी रही थी कि तबे चरणाग से हान के माइंड में एक override होती है और उस टाइम पर उसको माफी भी मिल गई थी क्योंकि उसमें इसकी गलती नहीं थी वहीं भी दूसी तरफ हम जियोंग को देख पाते हैं जो कि कोट में मौजूद था यहाँ पर जियोंग के केस की सुनवाई चलने में लगी हुई थी और इस टाइम पर इवन जियोंग के लौयर के पास भी कोई भी प्रूफ मौचूद नहीं था जो कि यह बता सके कि जियोंग बेकसूर है जिसके बाद इससे पहले कि जजज यह बोल पाता कि जियोंग केस में गलती है और जियोंग को ही सजा मिलेगी कि तब ही अचानक से वहाँ पर हान पहुँच जाती है अपने प्रूफ लेकर विल जियोंग को काफी खुशी हो रही थी कि हान ने उसके इतनी जज़ादा मेहनत करी बट हान की मेहनत इतनी ज़ादा रंग नहीं लाती क्योंकि इस टाइम पर जज़ इस एविडेंस को नहीं ले सकता था क्योंकि अल्रेडी काफी ज़दा देरी हो चुकी थी लेकिन अफकॉर्स एक तरह से एविडेंस साज इसके चलते जज़ी एलान करता है कि अब इस केस की सुनवाई अगले हफते होगी की उस टाइम पर इन लोगों को प्रॉपर एविडेंस अपने साथ लेके रखना है यानि कि जहां जियॉंग को भी जेल जाना पड़ता हान की वज़े से जियॉंग की जेल जाने वाली बात पोस्पोन हो चुकी है विलब कोट से भाँ निकलने के बाद जियंग को सारे कि सारे मीडेय रिपोर्टस ने घेल लिया था लेकिन वहीं पि जियंग का ध्यान था सिर्फ ए फ हान की तरफ इसके साथ सा ठीक उसी टाइम पर कोई गलती से हान से टकरा जाता है जिसके चलते हान गिर भी जाती है जिसे देख जियांग तुरंती हान के पास भाग कर जाता है उसे उठाने के लिए इवन यहापर जियांग ये भी नोटस कर पाता है कि हान के हाथों में काफ़ी बड़ा घाओ आ चुका है जिसके चलते जियांग तुरंती हान को अपने क्लिनिक लेके जाता है मतलब जियांग का क्लिनिक तो बंद हो गया था लेकिन हान के हाथों में घाव आ गया था जिसके चलते उसमें बेंडिज लगाना तो बनता था विल हान के हाथों में बेंडेज लगाते टाइम जिऑंग तुरंटी हान को थैंक्यू बोलता है क्योंकि आज चान की विज़े से जिऑंग थोड़ा सा बच गया इसके साफ सा जिऑंग हान से ये भी पूचता है उसका मूट कैसा है अभी क्या वो अभी भी दुकी है उस बात को लेकर कि उसे थोड़े कम पैसे मिले जिस पर हान कहने लगती है कि नहीं अब मैं बिल्कुली नॉर्मल हो चुकी हूँ और अब मुझे थोड़े पैसे मिले है तो क्यों नहीं हम आच पार्टी करें हम लोग खाना खाने चले या फिर गेम खेलने चले या फिर उस दिन की तरह ड्रिंक करकर एक दूसरे को गले लगा कर रोई हान आगे कहती है कि हम आच पूरी रात इंजॉय करेंगे हम तब तक इंजॉय करते रहेंगे जब तक सूरच उग नहीं जाता विल इस बात को सुनकर जियोंग को चानक से एक आईडिया आता है जियोंग हान से कहने लगता है कि क्यों न हम लोग आच सनराइज देखने चले जिसे सुन हान कहने लगती है कि सन्राइज देखना तो बहुत जादा बोरिंग होता है एक बार में गई थी सन्राइज देखने के लिए जिस पर जियांग कहने लगता है कि वो एक्चुल सन्राइज नहीं था वहाँ पर तो मज़ा भी नहीं आता है एक्चुल सन्राइज देखने का मज़ा तो तब आता है जब तुम बीच के पास मौजूद हो और वहाँ से सन्राइज हो रहा हो जिसके बाद जियांग और हान दोनों के दोनों पहुंच आते हैं बीच के पास यहाँ पर एक और फ़नी सीन होता है वेल हान यहाँ पर वेदर रिपोर्ट देखने में लगी हुई थी कि सूरज का बुगेगा जिसे देखकर जियांग कहना लगता है कि तुमने गलत कर रखा है जहाँ पर अब जाकर हान को मालूम पड़ता है कि वेदर चेक करने के लिए इन लोगों को लोकेशन भी चेंज करने पड़ती है पर खेर अब जियांग वेदर देखने लगता है जहाँ पर वेदर रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आज सनराइस नहीं होगा क्योंकि आज बारिश होने के जादा चांसे है जिसे सुन हान कहने लगती है कि ये वेदर तो बिल्कुल हमारे करियर की तरह है यानि कि उचाला तो कहीं से दिखी नहीं रहा जिसके बाद बात करते करते जियांग फाइनली हान से कह देता है कि ठीक है तो मुझे अपना नमबर दे दो हान को समझ नहीं आता कि जियांग ने ऐसा क्यों कहा जिस पर जियांग कहने लगता है कि ताकि हम दोनों एक दूसरे के साथ और भी जादा टाइम सपेंड कर सके ताकि हम लोग क्लासमेट की जगा अच्छे फ्रेंड्स बन सके एसे फ्रेंड जो की मुसीबत में काम आए और वेल इस टाम पर हन भी जियांग को मना नहीं करती और उल्टा जियांग के सांद दोस्ती कर लेती है यहाँ पर हन अपने मन में कह रही होती है कि मुझे मालूम है तुम भी अपनी लाइफ में को जादे स्ट्रगल करने में लगे हुए हो लेकिन इस हाड टाइम में अगर बाई जंस तुम्हारे पास को एक ऐसा परसन आ जाए जो कि तुम्हें कमफर्ट फील करवाए तो इस वजह से कम से कम जो तुम्हारी वर्स सिचुएशन थी वो थोड़ी सी ठीक हो जाती है और तुम्हें बेटर फील होता है इसके साथ साथ हान अपने मन में कहने लगती है कि भले या सूरज हम नहीं देख पाए कि जब हान और जियांग एक हास्पिटल में एडमिट थे और साथ साथ जियांग सोने में लगा हुआ था तो ठीक उसी टाइम पर हान जियांग लेक नोट लिखती है हान उसमें जियांग को लिखती है कि तुम्हें अपनी बॉड़ी को एक्जास्ट फील नहीं करवाना चाहिए मैं खुद को स्ट्रॉंग करोंगी आई होब तुम भी अपनी बॉड़ी को स्ट्रॉंग करने की पूरी कोशिश करोगे हमें जादा चिंता करने के आज के बाद जुरत नहीं है सब कुछ अच्छा हो जाएगा जिसके बाद हान वहां से जाही रही होती है कि तब अचानक से हान देखती है जियांग की मॉम को जो कि टीचर से बात कर रही थी जहाँ पर हन देख पाती है कि जियॉंग की मॉम को तो जियॉंग की फिकर ही नहीं थी जियॉंग की मॉम तो स्कूल में इसले आई हुई ती क्योंकि उनने लगा था कि उनका बेटा शायद से बिमार हो चुका है उसको कोई डिसीज हो गया है बट जैसी उन्हें मालूम पड़ा कि वो जादा पढ़ने और ठकान की वज़े से बेहोश हुआ तो इस बात से उनको फिकर ही नहीं थी जियांग की वो इवन टीचर से कहना लग जाती है कि पता नी जियांग को क्या हो गया है पहले तो वो भी नहीं मारता सेकेंड पोजिशन लाता है और उपर से वो बियोश हो गया वो मेरी नाग कटवाने में लगा हुआ है विल ऐसा कहने के बाद जियांग की मॉम तो वाँसे चली जाती है कि तब अचनक से हान की मॉम आती है तुरंती हान के पास हान की मॉम हान को देखकर कहन है उन्हें बस इतना मैटर करता था कि जियांग टॉप मारे और वही पी हान की मॉम भली हान की मॉम को बहुत प्राउड फील होता है कि उनकी बेटी ने टॉप मारा है वो स्कोर अच्छा लाई है लेकिन इसके बावजोद भी हान की मॉम के लिए चीज मैटर नहीं करती उन लेक बाव फिट से अगर आप लोगों को 19th floor drama की Hindi explanation देखनी है तो उसका लिंक आप लोगों को description box में उपर आई बटन या फिर मेरे चैनल के playlist section में मल जाएगा तो I hope आप लोग मुझे उस drama में भर-भर के support करेंगे तो तब तक लिए बाई